करता हूं आप सभी का गाइस पहली चीज़ तो अभी ऐसा सी एचसल का पेपर चल ला है और सीजल का पेपर हमारा हो चुका है तो जो मेरे को काफी टाइम आटनों साल होगा पढ़ाते पढ़ाते तो काफी सारी चीज़े सामने देखने को मिली है मैं कम से हम 6-7 साथ से ऑफ लाइन ने बढ़ाया है दो साथ अभी ऑनलाइन ने बढ़ा रहा हूं मैं यह नहीं कह रहा है कि सर की बहुत जादा एक्सपिरियंस होता आटनों साल लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत जितना भी होता है मैं काफी सारे स्प्रिंट्स के साथ मिल चुका हूं बात कर एं तो काफी सारे को ना मास्से फोबिया होता है काफी सारे स्टुडेंट्स को मैस से फोबिया होता है कि सर मैस में डल लगता है मैं देशी रेंगे जूद नी करूंगा लेकि मैस फोबिया होता है हमें समझ में नहीं आता कि हम कैसे करें हमें समझ में नहीं आता कि हम कैसे पढ़ें हमें समझ में नहीं आता कि हम जब पढ़ लेते तो कैसे अप्लाई करें हमें यह समझ में नहीं आता कहां से प्रेक्टिस करें हमें कोश्चन्स नहीं बुल पाते क्योंकि मार्किन में बहुत लेकिन, frankly speaking, सारी बुक सही होती है, एक बुक में, या दो बुक में, या तीन बुक में, मैं अगर आपको पढ़ाता हूँ, में बस कई सारी बुक से, कई सारे जागे नेट से देखता हूँ, कई सारे प्रिजियर कोशन देखता हूँ, कोशन खुद बनाता हूँ, तो काफी सारी चीजे महनत होती है, वो एक student के लिए possible नहीं है, वो सारे जिम्मेदारी एक faculty की होती है, चाहे मैं हूँ, चाहे YouTube पे offline, online, कोई भी faculty हो, वो अपने back end से बहुत अच्छा काम करते हैं सभी, लेकिन सर, जो आपकी दिक्कते होती है, कि सर, मेरे को problem हो रही है मास में मुझे सीखने को दिक्कत है, मैं apply नहीं करना आता, basic week है मेरे, तो ये सारी चीजे सर, इन सब का एक ही solution है पढ़ना, चाहे आप मुसेब करो, चाहे आप XYZ किसी faculty से करो, सारी faculty अच्छी है, मैं हमेशा ये बात कहता हूँ, कोई faculty खराब नहीं है, तो बेक चीजे पढ़ोगे तभी चीजे के लिए होँगी, कोई भी एक class, एक दिन, दो दिन, दस दिन, पंदा दिन में चीजे के लिए नहीं होँगी, ठीक है, करना कैसे है, तो देखो, पहली चीज में समझो, suppose मेरे एक chapter है percentage, मेरे percentage week है, तो मैं क्या करूँगा, पहले percentage के basic question लगाँगा, क्यों तो percentage ह हो गया, और एक ratio हो गया, यह दो chapter ऐसे हैं, जो backbone है, arithmetic की backbone है, एक तो percentage और एक ratio, यह दो chapter ऐसे हो गया, जो आपको करने ही करने, कैसे करने, चोटी चोटी चीजे चीजे, मैं आप से को 33, 1 by 3% कितना होगा, या 1 by 5 कितना होगा, तो यह सारी चीजे आपको basic चीजे देखनी है, आपको basic चीजों के लिए, hi-fi booking लिए, ncrt ले लो, या कोई से भी net से देख लो, यह सारी चीजे करने शुरू करो, advance की बात करता हूँ, advance एक ऐसा topic है, जो बहुत कम लोग को समझ में आता है, जल्दी से, आता तो है, लेकिन थोड़ा time लगता है, तो advance के लिए क्या करना है, advance के लिए, पहले algebra पर कमांड हो, क्योंकि हर एक चीज का लग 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 हो, algebra हो गया, technically हो गया, geometry हो गया, मैं मानता हूं एडवांस में काफी सारी चीज़े हैं जो मैं क्राम करूंगा लेकिन काफी सारी चीज़े ऐसी भी होती जो मैं समझूंगा तो उन सारी चीज़ों से आपको कैसे डील करना है तो देखो एक यूटूब की ग्लास is already running में अगर आपको लगता है सार मैं यूटू आपको लगता है यूटूब से पढ़ाई होगी सर आपको लगता है कोई कोर्स करना चाहता हूं उससे पढ़ाई होगी तो वहूं कर देख सकते हो यहां पर मैंने गब्रन कि एक दो ती चार पांग छे शात आट नौट तस दस रखिए यह नि दस गंडे तैंवे रहे वह रहेगी वो रहेगी सुगार गयारा से बारा अनकाडमी पिल्स पे ऐसी ट्रिग्णों मेट्री की जो क्लासेज है वह कितनी एक दो तीन चार पांग छे साथ आठ ग्ल आप लोग के लिए यह जो कोर्स चलेगा वो बिल्कुल बेसिक टू एडवांस चलेगा और ट्रस्ट मी गाईज इस को करने के बाद आपको एडवांस मास में अलगी confidence नजर आएगा आपको हाँ मुझे आती है चीज़े यह बाती गारंटी मैं दे रहा हूं content सारा लेटेस्ट है जो भी exam pattern में हुआ मैं को यह नहीं को सब कॉंटेंट ब्लोकुल नया बना रहा हूं मैं जो भी exam point of view से relevant content है वो सारा content आपको मिलेगा सारे latest question मिलेंगे काफी कुछ नया सीखने को आपको इसमें मिलेगा यह कब से आ रहा है यह जो बैच आ रहा है 19 मार्स से आ र पूरा प्रिटुमेंस का बार हो जाएगा कैसे लेना है सर आपको अनकैडमी लर्निंग डाउनलोड करनी है ठीक है अनकैडमी लर्निंग आप डाउनलोड करोगे तो आपको मॉइल नंबर वेरिफाई करवाना होगा ओटीप आएगा फिर वो पूछेगा कि आपकी पे एफकेट सीडियस तो मेरा कोर्स है स्सी ठीक है मेरा गोल है स्सी करेक करना है मैं स्सी पे गया स्सी पे जाके जब मैं जाओंगा तो वाइफाई स्टडी एजुकेटर पर जाओंगा वाइफाई स्टडी एजुकेटर पर जाओंगा तो मेरा कोर्स लाइव हो जाएगा आज हो जाएगा कंग नहीं होगा स्टांग मतलब अबर यह तक है आप से बाज स्टार्ट हो जाएगा तो आप जा होगे सब्सक्रिप्षूंच में जाके वो कहें और सब्सक्राइब का लो है आपका स्टैनों हो, SSCJE हो, कोई सभी पेपर SSC के अंडर आता है, तो सारे पेपर के प्रपेशन होगी, अगर आप एक साल का कोर्स लेते हो, तो 6,000 रुपए का है, 6,000 रुपीस का है, 6,000 रुपीस का कोर्स, एक महीने का जो है, कितने का है, वो 1200 का है, एक महीने का जो है, वो 1200 का है, तीन महीने का 3,000 रुपए का है, 6 महीने का 4,800 रुपए का है, एक साल का 6,000 का है, 6,000 भी नित पेप करने होंगे आपसको, आपको जब पेमिंट करने जा रहा होगे, तो यहां लिखा होगा, रेफरल कोड, तो आप यहां डालोगे नमन 10, N-A-M-A-N-1-0 without space, ठीक है, N-A-M-A-N-1-0 without space आप डालोगे, और उसे apply कर दोगे, N-A-M-A-N-1-0, और apply कर दोगे, तो 6,000 रुपए का जो कोर्स है, वो 500 का पड़ेगा, यहां पे apply लिखा हुआ होगा, ठीक है, तो 6,000 का कोर्स है वो 500 का पड़ेगा, पेमेंट कैसे भी कर सकते हो, Net, Banking, Debit Card, Credit Card, Behem, UPI कैसे भी कर सकते हो, पहली चीज़, दूसी चीज़, अगर आप चाहोगे तो मैं एक साल का कोर्स लेना चाहता हूँ, लेकिन मैं पैसे इंस्टॉल्मेंट में देना चाहता हूँ, तो यह credit card सुना होगा आपने, काफी bank देते है credit card, तो आप का bank क्या करेगा, उसकी किस्त बान देगा, ठीक है, वो bank के उपटे बान करता है, कि 6 मेने के बान देगा, एक साल की वो bank का matter है, ठीक है तो अगर आपको लगता है, कि सर मैं सीखना चाहता हूँ, काफी कुछ और चीज़ सीखना चाहता हूँ, तो आप यह course ज्वाइन कर सकते हैं, दूसी चीज, मेरा course दो course और आ रहा है, ठीक है, और एक defense exam में आ रहा है, तो यहां पे भी course, कोर्स 3-4 दिर में live हो जाएंगे, तो आप यहां पे भी course भाई कर सकते हैं, एक 3 महीने का यह 6 महीने का, railway का मैं prefer करूँगा 6 months का और CDS का, जो मैं DRD का लेकर आने वाल हूँ, इसके बाद मैं आपके लिए लेकर आँँगा, CDS का भी लेकर आँँगा, तो इसका course 6 महीने का आप आई कर सकते हो, वह आपके उपटे पाइंट करता है, क्योंको आपको जादा बैटर पता है, ठीक आइस तो रेफल कोड हमेशा एक ही ले अपलाई करना है, और कोई नहीं नमन 10, इस रेफल कोड से आप English Math, GS Reasoning, सारे classes जा सकते हो, सारा कुछ आपको एक ही platform में मिल जाएगा, बाइ उजिंग रेफल कोड नमन 10, हर एक faculty, हर एक math के, math से कम से हम 30 से 40 faculty हैं, reasoning के काफी सारे faculty हैं, English के काफी सारे faculty हैं, GS के काफी सारे faculty हैं, Wi-Fi Study पे जितने faculty देखते हो, सारे मिलेंगे, अना काफी पे जितने faculty देखते हो, आप सारे मिलेंगे, तो एक reference course से आपको सारे faculty देखने को मिल जाएंगे, और आपको discount मिल जाएगा, कितने का 10% का, ठीक है guys, और अगर आपको दिक्कत हो रही है, कि sir मैं course क्यू लूँ, या मैं लेना नहीं जाओंगा, या फिर मैं लूँगा तो मेरे को क्या मिलेगा, और sir क्या यह चीज होगी नहीं होगी, तो आपने टॉलफी नंबर पर कॉल कर सकते हो, मेरा telegram group है, मैं asked by नमनसर के नाम से, ठीक है, आप वहाँ पे मुझे ping कर सकते हो, course related कोई भी डाउट हो, arithmetic का batch भी आएगा, ठीक है, और भी CPO का batch भी आएगा, CPO का notification आजाएगा अपरेल में, आपको पता है मैं SSC के लिए बहुत पागल रहता हूँ, जो भी notification या जो भी vacancies, कुछ भी आता है तो मैं कोशिश ये करता हूँ, कि आपके पास सबसे पहले वो news मैं लेके आऊँ, तो दोस्तों यही मुझे बताना था, अगर आपको लगता है तो रैफल कोड 910 यूज करिएगा, और आपको 10% discount के साथ मेरा batch जॉइन कर सकते हैं,